नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से मैं अपने यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। आज मैं आपके लिए लेके आया हूं स्टॉक ऑफ the week. तो उस हिसाब से अपन बात करेंगे कि आज के इस वीक का हमारा स्टॉक कौन सा है जो हमें दे सकता है एक बेहतरीन रिटर्न। तो उस स्टॉक्स की अपन चर्चा करेंगे और वो स्टॉक्स ढूंढने की कोशिश करेंगे। अपन पहले से प्री डिफाइन कुछ नहीं है हमारे पास, सारा का सारा अपन सामने एग्जैक्ट सामने ही देखते हैं, सामने ही उसकी एनालिसिस करते हैं कि क्या स्टॉक्स में कहाँ पे क्या हो रहा है और किस तरह का स्टॉक्स अपन को मिलेगा। तो चलिए ढूंढने की कोशिश करते हैं अपन स्टॉक ऑफ the week. उससे पहले मैं बता देता हूं कि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन पर प्रेस करिए ताकि आने वाले मेरे वीडियो के जितने भी नोटिफिकेशन हैं वो आप तक पहुंच सकें। तो चलिए शुरू करता हूं। एक दूसरी बात और मैं आपको बताता हूं कि ये आपके सामने एक बार मैं मेरा जो चैनल है वो लगाता हूं और उस चैनल के हिसाब से मैं आपको बताता हूं कि इस चैनल में क्या हो रहा है, क्या कितने मैंने ट्रेड लिए हैं और कितने में क्या अपना एस एल लगा है, कितने पे अपन का टारगेट आया है। तो मेरा जो नेट है वो थोड़ा सा वीक है, माफ़ करिएगा। तो उस हिसाब से अपन बात कर लेते हैं। तो सीधा मैं लेके चलता हूं आपको अपने चैनल पे। तो चैनल पे अपन देखेंगे, अभी तक मैंने मेरे जो चैनल पे EQUITY4TRADES पे अभी तक मैंने चालीस वीडियोस डाल दिए। अभी तक मैंने टोटल मिला के मैंने चालीस वीडियो यहाँ पे डाल दिए हैं। इस चैनल पे ओवरऑल चालीस वीडियोस हैं। तो चालीस वीडियोस के अंदर मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि इस चालीस वीडियो के अंदर बहुत सारी ट्रेड्स हमने देखी हैं, काफ़ी सारी ट्रेड्स हमने देखी हैं, काफ़ी सारी ट्रेड्स ने एक बेहतरीन रिटर्न हमें बना के दिया है। और अब एक आपको होमवर्क देता हूँ, तो उस होमवर्क के हिसाब से मैं आपसे जानना चाह रहा हूँ कि मैंने जितने भी चालीस ट्रेड्स लिए हैं उनमें आपको एस एल फाइंड करना है कि मेरे एस एल कितने लगे हैं, मेरे स्टॉप लॉस कितने हिट हुए। तो ये आपके लिए एक होमवर्क रहेगा। और दूसरा होमवर्क ये रहेगा कि अगर एस एल हिट हुए हैं तो टारगेट भी हिट हुए होंगे, तो मेरे टारगेट कितने हिट हुए हैं, मेरे टारगेट कितने हिट हुए हैं। तो दोनों चीज मेरे को कमेंट में जरूर बताइएगा, इस वीडियो के नीचे कमेंट में बताइएगा कि मेरे चालीस वीडियो के अंदर कितने मेरे एस एल लगे, कितने मेरे टारगेट लगे। क्योंकि मेरे को तो पता ही है कितने एस एल लगे हैं, कितने टारगेट लगे हैं, मैं यहाँ पे डिस्क्लोज नहीं करूंगा। ये आपको होमवर्क करना है और उसी से मेरे जो वीडियो वीडियो हैं उन्हीं पे एक ट्रस्ट बनेगा कि यार ये बंदा जो काम कर रहा है वो कुछ इस तरीके से कर रहा है। चालीस वीडियोस के अंदर कितने सारे मेरे टारगेट हिट हुए हैं वो भी आपको पता चलेगा अगर धीरे धीरे एक एक ट्रेड का आप एनालिसिस करोगे, जो मैंने लेवल्स दिए हैं वहां से कितने मेरे ट्रेड का एस एल लगा है, कितने मेरे ट्रेड का स्टॉप लॉस लगा है, कितने मेरे ट्रेड का टारगेट आया। तो ये सारी चीज़ें मुझे मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और फिर देखते हैं कितना अपना एक परफेक्ट रेशियो अपने को मिल पाता है, तो उस हिसाब से अपन बात करेंगे आगे। तो फिलहाल के लिए हाँ, दूसरी सबसे बड़ी बात है क्यों मैं बताता हूँ कि जो मैंने वीडियो डाल रखे हैं, जितने भी वीडियो डाल रखे हैं, ये only for the educational purpose है। आप इनमें ट्रेड मत करिएगा क्योंकि ये कोई बाई और सेल रिकमेंडेशन नहीं है, ये only for the educational video है। अगर आप किसी भी तरीके की बाई और सेल रिकमेंड सेल उसमें stock में करते हो तो ये फिर आपका खुद का वो लॉस ऑन प्रॉफिट है, वो उस खुद का रहेगा, उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी उसमें नहीं रहेगी। बस हम तो आपसे ये कहते हैं कि आप लोगों का प्यार बना रहे और अभी तक दो सौ बहत्तर सब्सक्राइबर हमें मिल चुके हैं, तो जल्द से जल्द ये सब्सक्राइब हमें वन थाउजेंड तक तो पहुंचाइए कम से कम, क्योंकि इतनी मेहनत हम लोगों के हम लोग आपके साथ कर रहे हैं, तो उसी हिसाब से आप लोग भी हमें एक लाइक और एक सब्सक्राइबर तो दे ही सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आप सभी ने सब्सक्राइब का बटन दबा दिया होगा। तो चलिए ज़्यादा टाइम ख़राब न करते हुए और सीधे मुद्दे पे चलते हैं कि आज का हमारा स्टॉक कौन सा है। तो देखिए ये मेरा, मैंने यहाँ पे इसको करता हूँ बंद और उसके बाद मैं सीधा आपको ले चलता हूँ स्टॉकेज पे। स्टॉकेज पे आने के बाद हम ये देखते हैं कि एक बेहतरीन काफ़ी अच्छी एक हमें फीचर्स देता है, जो कि ये वाला है ट्रेडिंग स्टॉक्स। मैंने यहाँ पे क्लिक किया ट्रेडिंग स्टॉक्स पे, तो मेरे को जो प्राइस मूवर के हिसाब से जो आ, मेरे को स्टॉक मिलेंगे वो आपके सामने लिस्ट लग गई है। ये वाले स्टॉक्स मेरे को प्राइस के हिसाब से मिल गए। अब जो मतलब पिछले जो लास्ट वीक मान लो या फिर लास्ट डे मान लो, उसके अंदर वीक डे ही होगा, वीक तो नहीं होगा, डे होगा। तो लास्ट डे के अंदर मेरे मेरे को और कौन से स्टॉक ने एक बेहतरीन रिटर्न दिया है, तो लास्ट डे आप देख ही पा रहे हो ट्वेंटी परसेंट का सर्किट लगा था बॉम्बे बुमराह ट्रेडिंग कॉर्पोरेशन में। बी बी टी सी स्टॉक है उसमें बीस परसेंट का सर्किट लगा था लगा था टू थर्टी सिक्स रुपीज ये ऊपर चढ़ा था। तो एक बार इसी का चार्ट देख लेते हैं अपन। तो ये मेरा यहाँ पे आज मेरा जो नेट है वो काफ़ी स्लो है, इस तो उस वजह से मैं आपसे सबसे माफ़ी मांगता हूँ क्योंकि थोड़ा सा इरिटेशन होता है। बॉम्बे बुमराह, ये देखिए स्टॉक्स वीकली मंथली पे पहले देखते हैं, तो मंथली पे सेटअप इसका अच्छा है, कोई दिक्कत नहीं है मंथली के सेटअप के हिसाब से। और उसके बाद लेकिन मंथली का तो अपन को इसके ऊपर ब्रेकआउट चाहिए, पंद्रह सौ के ऊपर का ब्रेकआउट चाहिए, तो फिर वो तो बाद की बातें हैं। फिलहाल हमारा वीक क्लोज हुआ है, तो वीकली क्लोजिंग के हिसाब से अपन ट्रेड देखते हैं, तो ट्रेड के हिसाब से ये देख पाते हैं कि ये मेरा एक हाई है four one four one nine का, चौदह सौ बीस रुपये का मेरा एक हाई है, और उस हाई को अल्टीमेटली कुछ पॉइंट से ये ब्रेक करने में रह गया। तो इस स्टॉक्स को लेने के लिए मेरे को यहाँ पे कोई किसी भी तरह की कोई भी गुंजाइश नहीं है, भले ही ये चाहे कल अपर सर्किट मार दें, लेकिन मैं इस स्टॉक्स में किसी भी तरीके की अपनी पोजीशन नहीं बनाऊंगा। क्यों नहीं बनाऊंगा? क्योंकि अपना जो गेम होता है वो तो सारा का सारा प्राइस सेक्शन का ही होता है, और प्राइस सेक्शन के हिसाब से ही इसने चौदह सौ बीस के लेवल को अगर ब्रेक कर दिया होता तो मैं इसमें कहीं अपनी कुछ बाइंग अपॉर्चुनिटी ढूंढता, लेकिन फिलहाल के लिए ये स्टॉक्स मेरे लिए कोई काम का नहीं है, तो मैं इसको छोड़ता हूं। चलिए आज का दूसरा स्टॉक देखते हैं, angel one. लगाता हूं आपके सामने ये वाला angel one, ये वाला angel one. अरे भाई angel one कहाँ गया? angel one, angel one, अरे यार एक मिनट, ये आ गया angel one. तो ये angel one का जो चार्ट है, ये मंथली का चार्ट मैंने आपके सामने लगाया, क्योंकि हम तो मल्टी टाइम फ्रेम एनालिसिस करते हैं, तो मल्टी टाइम फ्रेम एनालिसिस के हिसाब से देखते हैं कि सबसे पहले जो मंथली चार्ट है उसका व्यू का है, उसका ट्रेंड किस तरफ है, क्योंकि अगर हम लोग ट्रेंड को फ्रेंड बनाएंगे तभी यहाँ पे कुछ कमाएंगे, अगर ट्रेंड को फ्रेंड नहीं बनाएंगे तो हम यहाँ से कुछ नहीं कमाएंगे। तो सबसे पहले हम इसका ट्रेंड जान लेते हैं, ट्रेंड क्या है मंथली चार्ट पे हमारा ट्रेंड क्या है। तो मंथली चार्ट मैंने लगा दिया है, लेकिन थोड़ा सा नेट कनेक्टिविटी की वजह से मुझे भी यहाँ पे इरिटेशन हो रहा है, तो एक बार के लिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा होल्ड करता हूँ। ये हमारा मंथली चार्ट आपके सामने लग गया है। इसको थोड़ा सा अपन जूम आउट करते हैं तो ये देखिए एन एस ई के अंदर डाटा कम है तो अपन बी एस ई का चार्ट लेते हैं। एन एस ई के अंदर डाटा कम है तो अपन बी एस ई का चार्ट लेते हैं। तो एन एस ई और बी एस ई में ज़्यादा कोई फर्क नहीं है, सेम ही डेटा है। तो चलिए अपन एन एस ई का ही ले लेते हैं। तो ये एन एस ई का मेरे पास डेटा है और एन एस ई के डेटा के हिसाब से आप ये देख पा रहे हो, यहाँ पे ये एक हाई लगा हुआ है, यहाँ पे एक ये हाई लगा हुआ है। चलिए इसमें मैं अपना जो प्राइस एक्शन का जिगजैग पैटर्न है उसको मैं मार्क कर देता हूँ। ये वाला, ये लो, कुछ इस तरीके से मंथली चार्ट के हिसाब से इसमें जिगजैग बना हुआ है। मंथली चार्ट के हिसाब से कुछ इस तरीके से जिगजैग बना हुआ है। तो अभी फिलहाल के लिए हमारे पास ये अपॉर्चुनिटी है कि अगर मंथली चार्ट के अंदर ये स्टॉक दो हज़ार बीस के लेवल को तोड़ देता है तो ये हमारे लिए काफ़ी बुलिश हो जाएगा। तो ये तो मंथली चार्ट की बात है, तो मंथली चार्ट अभी क्लोजिंग हुई नहीं है, तो ये तो बात अभी आगे की बातें हैं जब मंथ क्लोज होगा। फिलहाल के लिए हम लोग वीकली चार्ट इसका देखते हैं। तो वीकली चार्ट पे हो क्या रहा है, मंथली टाइम फ्रेम के हिसाब से लाइफ टाइम हाई का जो भी नंबर है वो हमने मार्क कर दिया है, जो कि हमारा दो हज़ार बीस का जो लेवल है वो मार्क कर दिया है, क्योंकि यही मेरा मंथली के अंदर लाइफ टाइम हाई था। अभी कैंडल बन रही है, आप लोग ये सोच रहे होगे यार ये तो तेईस सौ तिरालीस पे भी ट्रेड कर रहा है। अभी कैंडल बन रही है, इसने ब्रेक किया है पिछले वीक की तुलना में, अभी तक इसने लाइफ टाइम हाई को ब्रेक किया है।
तो पिछला वीक ये जो हाई था हम इसी को मानेंगे कि ये एक मेरा लाइफ टाइम हाई था। सोच लो ये कैंडल बनी ही नहीं है, तो अब बताओ मेरे को लाइफ टाइम हाई कौन सा है इसका, तो दो हज़ार बाईस है। तो फिलहाल कैंडल चल रही है, तो चल रही चल रही है तो उसी हिसाब से हम लोग बात कर रहे हैं। तो अभी इसने ब्रेकआउट तो दे दिया है, लेकिन अब सस्टेन इसके ऊपर करेगा या नहीं करेगा ये तो मंथली चार्ट के हिसाब से हम लोग देखेंगे जब हमारा चार्ट कंप्लीट हो जाएगा। अभी तो अनकम्प्लीट चार्ट है क्योंकि मंथली क्लोजिंग आई नहीं है। तो अभी हम लोग देख रहे थे इसमें आ, हमारा स्टॉक ऑफ the week, तो वीकली चार्ट हम लोग यहाँ पे लगाएंगे और वीकली चार्ट हम लोग लगाएंगे तो वीकली चार्ट हमें लगाने के बाद देखिए ये जो लेवल है हमारा एज एज it is हम यहीं पे रखते हैं और यहीं पे रखने के बाद आपको यहाँ पे पता चला कि इसने यहाँ पे इस कैंडल पे थर्ड अक्टूबर की जो कैंडल कंप्लीट हुई थी, थर्ड अक्टूबर का जो वीक कंप्लीट हुआ था उसके अंदर स्टॉक ने क्या करा, ब्रेकआउट देने की कोशिश की। क्या किया, ब्रेकआउट देने की कोशिश की, लेकिन लेकिन क्या हुआ, ये यहाँ पे फेल हो गया, यानी कि ऊपर से एक रिजेक्शन आ गया। अब रिजेक्शन आ गया तो भैया मैं तो इसको यहाँ पे लूंगा नहीं, तो मुझे तो चाहिए रिजेक्शन के ऊपर क्लोजिंग, मुझे तो चाहिए रिजेक्शन के ऊपर क्लोजिंग। तो अब ये रिजेक्शन के ऊपर नेक्स्ट लास्ट वीक में रिजेक्शन के ऊपर इसमें क्लोजिंग आ गई थी, लेकिन ये कंफर्म नहीं हुआ था, लेकिन ये मेरे हिसाब से कंफर्म नहीं हुआ था, बाकी सब दुनिया के हिसाब से कंफर्म हो गया होगा, मेरे को कोई उसमें मतलब नहीं है, लेकिन मेरे हिसाब से कंफर्म नहीं हुआ। अब मेरे को कंफर्म होना था कि नेक्स्ट कैंडल अगर इस हाई के ऊपर बने, ये जो लास्ट वीक की जो कैंडल थी इस कैंडल का जो ब्रेकआउट है वो मेरे को लास्ट वीक का जो हाई है उसके ऊपर मिले तो मैं इसको कंफर्मेशन मान, मानता हूं, और उसके अंदर मुझे वॉल्यूम भी मिले तो वॉल्यूम भी मैं इसके अंदर मानता हूं कि वॉल्यूम भी मेरे को काफी अच्छा मिला है। और ये एक मेरा जो कुछ परसेंटेज लेवल के ऊपर मेरे को ब्रेकआउट चाहिए उस हिसाब से भी मेरे को यहाँ पे एक ट्रेड मिल गई थी। तो अब इस ट्रेड के अंदर मैं ये मान के चलता हूं कि मेरे को कंफर्म ट्रेड यहाँ पे मिल गई, जो कि हमारा जो कंफर्म ट्रेड है वो दो हज़ार पचास के लेवल को इसने ब्रेक कर दिया। तो ये मेरे लिए क्या हो गई एक, ये मेरे लिए हो गई एक कंफर्म ट्रेड हो गई। और कंफर्म ट्रेड के हिसाब से मैं ये इसमें ये करता हूं कि अब ट्रेड तो मेरी कंफर्म हो गई, लेकिन अब मेरे को ये जानना है कि इसमें बाई और सेल कहाँ पे करूं मैं। तो सबसे पहले मैं इसमें बाई अपॉर्चुनिटी ढूंढता हूं और बाई अपॉर्चुनिटी ढूंढने के बाद मैं इसमें अपना एस एल मार्क करूंगा और एस एल मार्क करने के बाद मैं इसमें अपना टारगेट सेट करूंगा। तो कुछ इस तरीके से मेरी जो इसमें एंट्री और एग्जिट पॉइंट्स रहेंगे। तो सबसे पहले मैं इसमें अपना एंट्री पॉइंट ढूंढता हूं, तो एंट्री पॉइंट कहाँ पे रहेगा, देखिए इस कैश के अंदर मैं अपना जो एंट्री है वो दो लेवल पे करूंगा। इस केस के अंदर मैं मेरी जो एंट्री है वो मैं दो लेवल पे करूंगा। अब दो लेवल पे कौन से पे करूंगा वो मैं आपको दिखा देता हूं।
दो लेवल मेरे कौन से रहेंगे? पहला मेरा लेवल ये वाला रहेगा जो कि बाईस सौ पचास का जो लेवल है वो मेरा पहले वाला लेवल रहेगा, और दूसरा जो लेवल है मेरा वो मेरा ये वाला लेवल है जो कि दो हज़ार बीस का जो लेवल है। इन दो लेवल्स पे मैं अपनी एंट्री करूंगा, इन दो लेवल्स पे मैं अपनी एंट्री करूंगा। और उसके बाद मैं बताता हूं कि अगर मेरे को यहाँ पे ट्रेड मिलती है दो हज़ार बीस के ऊपर लगभग मेरे को ट्रेड मिलती है, तो ये जो रिजेक्शन कैंडल है इसी का मैं ब्रेकआउट, इसी का मैं यहाँ पे स्टॉप लॉस लगाऊंगा, इसी का मैं यहाँ पे स्टॉप लॉस लगाऊंगा। तो ये मेरा एस एल लेवल हो गया। और मुझे यहाँ पे एंट्री मिलती है तो भी मैं इसका एस एल है ये वाला लगाऊंगा। अब ये जो एस एल है वो थोड़ा सा बड़ा हो गया, एस एल है थोड़ा सा बड़ा हो गया। अगर मेरा अगर मेरी एंट्री अगर मेरी एंट्री यहाँ पे होती दो हज़ार बीस के ऊपर होती और ये मेरा स्टॉप लॉस थोड़ा सा बड़ा यहाँ पे होता, ये स्टॉप लॉस होता, तो मेरा जो ट्रेड है वो कंफर्म परफेक्ट होता। मतलब इसमें रिस्क रिवॉर्ड है वो काफी मेरे को छोटा, रिस्क रिवॉर्ड काफी मेरे को फेवरेबल रहता, मेरे फेवर में रिस्क रिवॉर्ड रहता। लेकिन अगर मेरे को एंट्री यहाँ मिल जाती है और स्टॉक यहाँ तक नीचे तक नहीं आता, तो फिर मेरे लिए रिस्क, ये जो यहाँ तक की जो रिस्क है, यहाँ तक की जो रिस्क है वो मेरे लिए बढ़ जाएगी, थोड़ी सी बढ़ जाएगी। लेकिन टारगेट के हिसाब से अपन बात करेंगे तो टारगेट तो इसका काफी बड़ा मेरे को दिखाई दे रहा है, उस हिसाब से अपन देखते हैं तो काफी कोई बड़ी रिस्क नहीं है। तो फिलहाल के लिए मेरे जो एंट्री पॉइंट्स रहेंगे वो दो तरीके से एंट्री पॉइंट्स मैंने बता दिए। पहला मेरा एंट्री पॉइंट्स दोबारा बताता हूँ, पहला मेरा जो एंट्री पॉइंट्स है वो ये वाला रहेगा लगभग लगभग बाईस सौ पचास का, और दूसरा मेरा वाला एंट्री पॉइंट रहेगा ये वाला बाईस सौ दो हज़ार बीस का जो लेवल है, लगभग लगभग आपको दो हज़ार पचास में मिल जाए तो भी कोई बड़ी बात नहीं है। तो ये मेरे लिए दो एंट्री पॉइंट्स हो गए। अब मेरे लिए एंट्री पॉइंट्स हो गए तो मैं एस एल भी इसमें मार्क कर लेता हूँ। तो ये जो रिजेक्शन कैंडल का लो है ये वाला मेरा क्या हो गया, एस एल हो गया, जो कि उन्नीस सौ चौंतीस रुपए का मेरा क्या हो गया, एस एल हो गया। उन्नीस सौ चौंतीस सौ रुपए का मेरा weekly closing basis stop loss हो गया, weekly closing basis stop loss हो गया। अब आपकी एंट्री दो हज़ार पचास पे होती है तो आपको सौ रुपए का एस एल लगेगा, सौ रुपए का एस एल लगेगा। और अगर आपकी एंट्री दो बाईस सौ पचास पे रहेगा तो आपको साढ़े तीन सौ रुपये का एस एल लगेगा। तो ये थोड़ा सा रिस्की हो जाता है, लेकिन कोशिश है कि अपन फर्स्ट यहाँ पे हो सक, ऐसा हो सकता है कि अपन यहाँ पे एक तरह से ट्रेडिंग ट्रैकिंग क्वांटिटी ले लेते हैं, यानी कुछ पार्ट अपन ले लेते हैं, उसके बाद जैसे स्टॉक नीचे अपन को अपॉर्चुनिटी देता है तो फिर अपन नीचे की तरफ से यहाँ पे बाई कर लेंगे। हो सकता है, अज्यूम करके चल रहे हैं, बट कंफर्मेशन मैं इसको नहीं मानता हूँ। लेकिन मैं अपने ट्रेड को इनिशिएटिव कुछ इस तरीके से करूंगा कि मेरी एंट्री है वो लगभग लगभग बाईस सौ पचास और दो हज़ार पचास पे हो जाती है तो मेरे लिए the best है। उसके बाद मैं अपना एस एल यहाँ पे ढूंढता हूँ, तो मेरा जो एस एल है, सॉरी मेरा जो टारगेट है, तो ये स्टॉक यहाँ तक आया था और उसके बाद मैं इसको यहीं पे रखता हूँ, मैं इसको यहीं पे रखता हूँ। तो मेरा जो इसमें टारगेट बैठ रहा है, मेरा जो इसमें टारगेट बैठ रहा है वो तीन हजार का टारगेट बैठ रहा है। मेरा जो टारगेट बैठ रहा है वो तीन हजार का टारगेट बैठ रहा है, मोटा मोटा तीन हजार का मेरा टारगेट बैठ रहा है। तो तीन हजार के लेवल तक मैं इसको होल्ड करूंगा। उसके बाद ये जाने इसका काम जाने, क्योंकि अपन का तो जो वही है, अपन का जो ट्रेड के हिसाब से अपन काम करेंगे वही अपन उसमें, जैसे ही अब ट्रेड के हिसाब से काम करने का फायदा अपन को ये होता है कि जैसे ही तीन हजार का लेवल आता है अपन उसमें पार्सली प्रॉफिट बुक करके एग्जिट कर लेंगे। ऊपर जाएगा नहीं जाएगा वो बात की बात है, लेकिन अपन को जितना मिल रहा है कम से कम वो तो गेन करूँ। कई सारे कहते हैं कि यार तीन हजार का लेवल आ गया, अब आगे क्या? आगे भैया मैं तो रिकमेंड नहीं करूंगा, क्योंकि stock market है, कुछ भी हो सकता है। अपन को जितना मिला है उतना ले लो ना। यहाँ से यहाँ से भी देखिए, फिर भी आपको अगर बाईस सौ पचास के ऊपर आपकी एंट्री होती है तो लगभग लगभग आपको लगभग आपको छह सौ साढ़े छह सौ पॉइंट यहाँ पे आपको आराम से मिल जाएंगे। साढ़े छह सौ साढ़े छह सौ पॉइंट आपको आराम से मिल जाएंगे तीन हजार तक। हम्म तो इस तरीके से अपन ये ट्रेड करेंगे। तो एक बार फिर से बता देता हूं मैं यहाँ पे, ये मेरी कोई बाई और सेल रिकमेंडेशन नहीं है। अगर आप किसी भी तरीके की बाई और सेल इसमें करते हो तो उसके लिए आप खुद जिम्मेदार हो, तो इसको बाई और सेल रिकमेंडेशन मत मानिएगा। ये pure and pure educational purpose मेरा वीडियो है। अगर अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए और मेरी ट्रेड का मजा उठाइए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Have a good day, thank you, bye bye.